केजरीवाल ने जेल से आपके लिए एक संदेश भेजा है इस संदेश को पढ़ने से पहले मैं आप लोगों से कुछ पूछना चाहूंगी हमारे प्रधानमंत्री मोधी जी ने मेरे पती को जेल पे डाल दिया क्या प्रधानमंत्री जी ने सही किया क्या आप सब मानते हैं कि केजरीवाल जी एक सचे देश भक्त और इमानदार इंसान है क्या आप मानते हैं कि केजरीवाल जी एक सचे देश भक्त और इमानदार इंसान है ये बीजेपी वाले ये कह रहे हैं कि केजरीवाल जी जेल में है इन्हें इस्तिफा देना चाहिए क्या केजरिवाल जी को इस्तिफा देना चाहिए क्या उन्हें इस्तिफा देना चाहिए केजरिवाल जी को इन्होंने गिरतार कर लिया आपके केजरिवाल शेर है शेर ये जादा दिन तक उनको जेल में नहीं रख पाएंगे करोर और लोगे क्यों दिल में बसते हैं केजरिवाल जिस बहादरी और सहाथ से वो देश के लिए लड़ रहे हैं कभी कई बार मुझे लगता है कि अजादी की लड़ाई में वो एक freedom fighter थे जो देश के लिए लड़ते लड़ते शहीद हो गए इस जन्ग में भी केजरिवाल जी को शायद भारत मा के संघर्ष के लिए भेजा है अब मैं आपको केजरिवाल जी का संदेश पढ़कर सुनाऊंगी मेरे प्यारे भारत वासियों जेल से आप सब अपने इस बेटे अपने भाई का प्रनाम स्विकार कीजिए मैं आज आपसे वोट नहीं मांग रहा आने वाले चुमनाव में मैं आपसे किसी को हराने या जिताने की बात भी नहीं कर रहा आज मैं देश के 140 करोड लोगों को एक बड़ा भारत बनाने के लिए सिहोग मांता हूँ 140 करोड भारतवासियों को एक नया भारत बनाने के लिए अमंतरित करता हूँ भारत एक महान देश है हमारी संस्कृति कई हजार वर्ष पुरानी है भगवान का दियस सब कुछ है भारत में फिर भी हम पिछडे क्यों है हमारे लोग अनपड क्यों है गरीब क्यों है मैं यहाँ जेल में हूँ यहाँ काफी समय सोचने के लिए मिलता है रात को तूट तूटके नींद आती है भारत मा के लिए सोचता हूँ भारत मा बहुत दुखी है भारत मा दर्द में है दर्द से करा रही है जब महगाई की वज़े से लोगों को दो वक्त की रोटी नहीं नसीब नहीं होती तो भारत मा को बहुत दुख होता है भालत खराब है तो मा को बहुत भीड़ा होती है उस पर जब कुछ नेता सुभा शाम लक्षेधार भाशन देते हैं शानों शौकत की जिन्दगी जीते हैं अपने दोस्तों के साथ मिलकर देश लुटने में लगे हैं तो भारत मा को बहुत गुस्सा आता है ऐसे लोगों से भारत मा को सक्त नकुड़त है आईए मिलकर एक नया भारत बनाते है एक सो चालीस करोन लोगों के सपने का भारत एक ऐसा भारत जहां हर इंसान को भर पेट खाना मिलेगा हर हाथ को काम मिलेगा कोई बेरोजगार नहीं होगा कोई गरीब नहीं होगा कोई अनपर नहीं होगा हर बच्चे को अच्छी सिख्षा मिलेगी चाहे वो अमीर का बच्चा हो या गरीब का हर भी बिमार को अच्छा इलाज मिलेगा चाए वो अमीर हो या गरी देश के कोने कोने में 24 घंटे बिजली होगी देश के हर गाउं में शांदार सडके होगी एक ऐसा भारत होगा जो पूरे विश्व में सिक्षा का केंदर होगा जहां दुनिया भर के युगा बढ़ने के लिए आएंगे एक ऐसा भारत बनाएंगे जो साइंस और टेकनोलोजी में वर्ड लीडर होगा भारत के अध्यात्म को दुनिया के कोने कोने तक पहचाएंगे एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां कोई उच नीच नहीं होगी, नफरत नहीं होगी, मार पीट नहीं होगी, गाली गलोच नहीं होगी जहां सब को नयाय मिलेगा प्रेप और भाईचारा होगा आज मैं देश के 140 करोन लोगों को ऐसा भारत बनाने के लिए आहुहान करता हूँ यदि आप सब इंडिया गटबंदन को मौका देते हैं जिम्मेदारी सौपते हैं तो हम सब मिलकर ऐसे महान राश्र का निर्मान करेंगे केवल नाम में इंडिया गटबंदन नहीं है दिल में इंडिया है दिल में मैं इंडिया गटबंदन की ओर से आज 140 करोन लोगों भारत बासियों को छे गारंटी देता हूँ पहली पूरे देश में 24 घंटे बिजली का इंतजाम करेंगे कहीं कोई पावर कट नहीं होगा मंजूर है दूसरा पूरे देश के गरीबों की बिजली फ्री करेंगे मंजूर है तीसरी हर गाउं और हर महले में शांदार सरकारी स्कूल बनाएंगे अब गरीबों और अमीरों के बच्चों को अच्छी और एक समान सिक्षा मिलेगी होना चाहिए चोथा हर गाउं और महले में महला क्लीनिक बनाएंगे हर जिले में शांदार मल्टी स्पेशलिटी सरकारी अस्पताल बनाएंगे देश के हर वैक्ति के लिए शांदार और फ्री इलाज की विवस्था करेंगे मंजूर है पाच्वी किसानों को स्वामी नाथन आयोग के मताबिक सही फसलों पर MSP निधारित करके उनको फसलों के पूरे दाम दिलवाएंगे मंजूर है च्छटी दिली के लोगों ने 75 साल से अन्याय सहा है देश के अन्याय राज्यों की तरह अपेक्षा उनके अधिकार बहुत कम है उनकी चुनी हुई सरकार पंगू है ये अन्याय हम समाप्त करेंगे दिली वाश्यों को उनका हग दिलाएंगे दिली को पूर्ण राजे का दज्जा दिलवाएंगे मंजूर है मैं आज ये एलान करने के लिए अपने सभी इंडिया गज़बंदन के साथियों से मांपी मांगता हूँ क्योंकि ये एलान करने के पहले मैंने उनसे उनकी अनुमती या सहमती नहीं ली जेल में हूँ इसलिए सहमती लेना संभाव नहीं था उमीद करता हूँ कि किसी को इस पर आपती नहीं होगी ये सभी छे कारंटी हम पाफ साल में पूरी करेंगे इसका पैसा कहां से आएगा इसकी पूरी प्लानिंग कर ली है मैं यहां छेल में स्वस्थ हूँ पूरी उर्जा से भरा हूँ इस गिरफ्तारी ने मेरे होंसलों को और मजबूत किया है आपकी दुआएं और आशिरवाद मुझे लगातार मिल रहे हैं उपर वाला मेरे साथ है जल भार आकर आपसे मिलता हूँ आपका अरविल सभी लोगों को सभी लोगों का आशिरवाद और प्यार भरपूर मिल रहा है मेरे पती को अपना ये आशिरवाद बनाए रखना भारत में ये ताना शाही नहीं चलेगी हम लड़ेंगे जीतेंगे अंत में मैं सभी लोगों इंडिया अलाइंस के लोगों का भी साथियों का तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ किस घड़ी में आप सब हमारे साथ खड़े हैं जै हिन अलाइंस के जीवाद अलाइंस के जीवाद